हालो नवस्ते गई सुझागत आप से भी का मारी से यूट्यूब चेनल जी के पाइट्री की 99 में दोस्तों आज हम चट्चा कर लेते हैं रिग्रूब डी का इतिजार बहुत सा रिष्टून करते हैं और यह वाकिब भी है कि बहुत सा रिष्टून इसका फॉर्म बढ़ते है जिसमें लगभग पिछली बार की बात करें तो लगभग 1.3 CR यानि की एक पॉइंट तीन करूर के आसपस लोग ने वह फॉर्म बढ़ता तो यह ग्रूब डी में रहती है वेकंसी भी उस हिसाब से रहती है और अप्लिकेशन भी उसी हिसाब से जाती है बहुत सारे स्टू अब तक आएगी और इलीजिबिलिटी क्या रहेगी यानि की योकिता क्या रहेगी कौन से स्टू बहुं भढ़ सकते हैं एस लिमिट सब कुछ पर बात कर लेता हूं और त्यारी कैसे करने चाहिए कौन से बुक को फॉलो करने चाहिए अभी से करने चाहिए वह सारी कि अब कितनी आएगी कि देखिए पिश्ली बार की बात नहीं करेंगे इस बार टोटल मिनिस्ट्री आफ रेलवे कि नोटिफिकेशन निकलाता यानि मिनिस्ट्री आफ रेलवे ने एक बयान भी दिया था और उन्हें जारी भी किया था करेजेंडम जिसमें लिखा हुआ था तक बग्म एक लाग 48000 या 50,000 मान लो उनको फैकंशी क्लियर करनी है दो हजार 24 कि यह 25 में क्लियर होगी कि नहीं बता सकता लेकिन हां इलेक्शन से पहले यह मांनके चलो कि इनको क्लियर करना है और कैलेंडर जो दिया है उसको नेक्स यर्ज यानि पचीस से फोलो भी करना ह यहने फिर से एल्पी ग्रूप-ड कायेगी ग्रूप-ड को जो कि ग्रूप-ड कर दिया गया है और मान के चलो और फिय जो भी वेकंशी है वो फिर से दो हैर पचीस में आएगी फिलहाल एक लग पचास जार आपको वेकंशी दिखने हो के मिलेगी सब कुछ उसमा करके जिसमें से यानि कि एक लाग पचास हजार में जिसमें से लगबग पचास हजार कम्पलीट हो चुका है जिसमें एलवी की वेकंसी है टेकनिकिशन की वेकंसी है जेई की वेकंसी है पेरा मेडिकल के दे दिया है और पिएफ के दे दिया है और पिएफ का सब्कार नहीं आया है तो यह मांद किछल में लगबाइब अद्मान बता दिता हो 50,000 प्लस 50,000 कास्पस यह क्लियर कर चुका पिज़ा जार कास्पस तरबात उपर नीचेは ठीक है बचा कितना एक लाग एक लाग बचा जिस एक लाग में और भी कई सारे वेकेंसी है आप एंटी पीशी के बात कर लूँ एंटी पीशी जो आएगी 20,000, 19,000 सम्तिंग 20,000 तो बचा कितना 80,000 आर पीएप में भी बचा हुआ है वो आएगी और मान के चलो 15,000 के 10 से 15,000 के आसपस ये भी आती तो 35,000 हो जाता है तो बचा कितना 56,000 तो मैंने पहली भी कहता अब भी कह रहा हूँ कि आपका जो वेकेंसी दिखेगी वो 55,000 से 55,000 के बीच में दिखेगी तो बहुत अद्दर होगा इससे कम रहेगा इससे ज़्यादा नहीं रहेगी लेकिन इससे ज़्यादा रहेगी इससे ज़्यादा रहने के संबावना पूरी है अब बेना आईटी आई के आप नहीं वड़ सकते हैं और लेकिन उसमें भी कुछ पोस्ट है जब नोटिफिकेशन निकल के आएगी तो हम बता देंगे और या उससे पहले भी हमें चलो कोई नेक्स्ट वीडियो में एक नोटिफिकेशन है उस पे चर्चा कर लेंगे कि आईटी आ किस किस पोस्ट के लिए है यह मांगे चलो 60,000 में कम से कम 40,000 से 45,000 आपके लिए है यानि कि फ्री ओफिन कंडिटेट के लिए यानि जिर्ण नहीं किया है यदि आईटी यह लागू करता है तो क्या होगा आईटी यह लागू करता है तो कुछ भी नहीं होगा पहले बात रेलेवे ग्रूब डी के एक या कर लिए वो इस बार कर भी सकती है यह कोई बरी बात नहीं है और यह सब को पता है कि टी से एक्जाम कंड़र्ट कर वाएगी तो सिविटी ओं सिविडी टू करेगी तो फिर वो हो जाएगे दिक्कत कि इसको पहले स्टी कर दिया कैंगे कि हम सिवेटी ओं और सिविडी होता है वो science होता है math होता है reasoning होता है और current affair general awareness current affair मानके चलो इसमें यह होता है वेटेज सबसे ज़्यादा इसी तीनों पे रहती है इस बार कितने नंबर का participation होगा participation होगा वो देखा जाएगा और आप इसकी तयारी अभी से थोरा अब बुद करते हैं तो इस तीनों को तयारी आप कर ही रहे हो यदि आप अप आइडिया नहीं किये हो तो इसकी तयारी आपको start कर देने चाहिए science की math की reasoning कितने नंबर का कौन रहता है तो यह मानके चलो आप तो डायरेक्ट मानके चलो 90 नंबर का लेके चलना है आपको 85-90 नंबर का लेके चलना है यही आप करेगा तो cut-up भी जाती है इसी हिसाब से तयारी आपको भी इसी हिसाब से करनी है ठीक है तो वेटेज किसकी रहेगी science की math की reasoning की science का जो इसमें syllabus है वो 10th standard तक रहता है यानि 10th तक 9 10th है पढ़ने लो 6 to 10 तक रहती है math reasoning उतना hard नहीं रहता है math reasoning अब आम से कर लोगे तो math reasoning के लिए पढ़नी है कहां से क्या पढ़नी है वो हम बता देंगे ठीक तो फिलाल मैंने बता दिया आपको अब रही age limit की बात कर लूँ age limit age limit में 3 साल छोट दिया जाएगा इस पार group D में या group C इसको कह रहे हो आप तीन साल चोट दिया जाएगा इस पार यानि जन्रल के लिए जो age था वो 33 साल था UR के लिए और 35 साल थाistic एक मिनट गाईस यूर के लिए 33 साल था जिसमें 3 साल प्लस कर दो यानि कि 36 साल एज हो जाता है आपका इसके लिए ग्रूप डी के लिए यानि आपकी आयू यानि 36 साल तक भी है फिर भी आप इसके लिए लिजवल हो लेकिन डेट जो दिया जाएगो उससे आगे नहीं होना अब रही बात OBC, SC, ST, OBC के लिए प्लस तीन साल और जोर दो, SC के लिए प्लस फाइव साल जोर दो, X समिस्मेन के लिए SSA जो जिसे आप से मिलती है तो अपने में प्लस जो भी छूट मिलती है उसमें आप पांस साल नहीं बलकि तीन साल हर अपनी काटेगरी में जोर देना आप तीन साल प्लस करके, यानि कि मैंने यूर को बता दिया, 36 साल तक आयो वाली लोग भड़ सकेंगे, गुरूबडी के फोर्म, इस गुरूबडी के फोर्म में 60,000 वेकेंसी आएगी, लगवग 37 के इस तक में भड़ सकेंगे फोर्म, और स्लेबस मैंने बता दिया, साइंस रहती है, मैर्स रहती है, रिजनिंग रहती है, और कह रहती है, जर करेंट डफियर रहती है, जरनल अवेरिस कहां से तो छोड़ा बहुत थरा होत रहता है, दस नमर के आसपास, इसे में केंप्टर भी सामिल कर दिया जाते कभी कवार, तो जाके एक सैंस की किताब आते समाने बिग यान, उससे गर सकते हो आप, इसकी कवर 100% हो जाएगा आपकी, रहत मैस की, तो मैस रहनी के लिए प्रिवेस या रही से लगाओ, और उसकी फोक्स को सॉल्व करो, और नहीं तो आप आरे सगरवाल की किताब ले लो, उसको सॉल्व से 50 मार्स रहता है, यह भी लग पर परसंटेल हो जाएगा आपका, अठासी 90 का असपास, और 40 से 50 मार्स बाला आउट आउट अप 100 में भी कि 90 परसंटेल का असपास हो जाता है, तो परसंटेल पर हम अलग से जचा कर देंगे, वीडियो त्यार है, हम डाल देंगे और फ्लो या कितने सही करते हैं, उससे साब से रहती है, काटेगरी वाइस सब का लग लग रहता है, इसलिए 100 परसंट अथेंटिक नहीं बता सकते हैं, लेकिन इतना बता जरूर सकते हैं, कि मैक्समन एक्जाम देने के बाद जो इसकरश निकल के आती है, कि आप 60% प्लस कर ले, 60-70% ला रहते हो, सिंगल डेक एक्जाम में, तो आपका मेरिट बने न बने सलेक्शन, यह क्या नम इसका, रिजल्ट बनी जाएगा, लेकिन 100% रिजल्ट चाहते हैं, तो 70-80% आप लेके चले, आपका रिजल्ट हो जाएगा, अब जरूरी यह नहीं है, कि इतनी पे हो जाएगा 40%, 50%, 60%, 70%, आप काटेगरी में हो, तो उससे कम जाएगी, और काटेगरी में नहीं हो, यूर हो, तो यूर में 70-60% आप से सिक्यूर कर लो, हो जाएगा, वस फाइनल सेक्स के बात कर रहा हूँ, यह हो जाएगा, पास करने के लिए 60-70% में पास हो जाओगे, फाइनल इतने प पर दो-तीन नमबर आ भी जाए थी, तब भी ठीक है, इतना इसमें कोशित करना, इसको इंक्रेज करने की, यह रही है आपके सलेबस, यह सब उस था, ग्रूप डी के वेकंसी आ रही है, गब तक, वो में बता दूँ, ग्रूप डी के वेकंसी आ रही है, बहुत जल्द यह आपको दिखने को मिल जाएगी, एक्जाम तो नहीं होगा इस साल, एक्जाम तो डिशंबर में भी नहीं होगा इसका, एक्जाम अपको मार्च अप्रिल में दिखेगा, मार्च अप्रिल के बाद ही दिखेगा, मार्च अप्रिल के बाद इसका एक्जाम होगा, आपकी वेक पास जबनों इसका exam date निकलेगा न, exam complete होने को रहेगी, तब इसका नगुरुबडी का वेकंसी निकल के आ जाएगी, चलिए इस वीडियो में इतना ही, तब दक लिए जैन, जै बारत.